नमस्कार, सूचना इवं प्रसार्ण मंत्राले के सापताहिक पॉड्कास्ट में आपका स्वागत है आज के हमारे इस एपिसोड का विशय अधारित है 2 अक्टूबर से 31 अक्टूबर 2023 तक आयोजित किये जा रहे खादी महोत्सो पर खादी महज एक कपड़ा नहीं बलकि भारतवासियों को महात्मा गांधी के स्वदेशी अंदोलन से जोड़ने वाला भावनात्मक प्रतीक भी है गाधी जी का मानना था कि खादी की कपड़े पहनना ना सिर्फ भारतियों को अपने देश के प्रती प्रेम और भक्तिभाव को दिखाता है बलकि भारत की विवित्ता में एक ताको की दर्शाता है खादी महुत्सों भारती स्वतंतता अंदोलन के इतिहास को पुनर जीवित करने का भी एक प्रयास है इस महुत्सों का उद्देश है खादी और ग्रामोद्योग, हतकरगा, हस्त शिल्प और एक जिला एक उत्पाद हो पढ़ावा देना है यह महुत्सों विभिन राज्यों के खादी उत्पादों की एक विवित शिंखला को प्रदर्शित करेगा जिसमें खादी के कपड़े, रेशम की साड़ी, ड्रेस माटेरियल, कुर्ते, चैकेट, ब्लेट शीट, कालीन और साथ ही उत्कृष्ट कला एवं हस्त शिल्प से जुड़े सामानों की प्रदर्शनी की जाएगी ग्रामीर और सुदेशिय उद्योगों को बढ़ावा देने के उद्देश से प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी लगादार खादी को फ्रोत्साहिद करते हुए इसे हर घर तक पहुचा रही है खादी सस्ट्रेनबल क्रोधिंग का उधारण है खादी इको फ्रेंडली क्लोधिंग का उधारण है खादी से कार्बन फूट्प्रिंट कम से कम होता है ऐसे बहुत सारे देशें जहां तापमान ज्यादा रहता है वहाँ खादी खेल्थ की द्रश्टी से भी बहुत अहम है और इसलिए खादी आज वैश्विक्स तरपर बहुत बड़ी भूमी का निबा सकती है प्रधान मंत्री नरेंदर मोधि ने हर अवसर पर खादी उत्पादों का प्रिशार कर इसे लोकल से ग्लोबल बना दिया है और अब खादी विश्वभर में जाना पहचाना एक ब्रांग बन चुका है प्रधान मंत्री नरेंदर मोधि के अपील पर दिल्ली वासियों ने खादी एवं ग्रामोद्योग उत्पादों के खरीद में एक नया कीर्थिमान इस्थापित किया है गांधी जैन्ती के अउसर पर ने दिल्ली के कनौट प्ले सिस्थित खादी भवन में एक करोड बावन लाग पैंतालिस हजार रुपए मूल लेके खादी और ग्रामोद्योग उत्पादों की बिक्री हुई जो एक दिन में की गई अब तक 30 सरवागी बिक्री है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के नेतरत्यु में वोकल फोर लोकल के मंतर से स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली बार खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने एक ही वित्तिय वर्ष में एक दश्मलो तीन चार लाग करोड से धिक के उत्पादों की बिक्री का नया रिकॉ प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के कारेभार समहलने के बाद से पिछले नौ वर्षों में ग्रामी शेत्रों में कारीकरोध्वरा बनाये गए उत्पादों की बिक्री में 332 प्रतिशत की वर्थी दर्ज की गई है वर्ष 2014 में जहां खरीदारी और ग्रामुद्योग आयोग का टर्नुवर 31,154 करोड रुपए था महीं वित्पी वर्ष 2022 में यह बढ़कर 1,34,630 करोड रुपए पहुँच गया इसके साथ ही खादी और ग्रामुद्योग आयोग ने ग्रामी इडिलाकों में 9,54,899 नए रोजगार से जित करते हुए नील का पत्थर इस्थापित किया नव सान पहले खादी और ग्रामुद्योग का कारोबार 25,30,000 करोड रुपए के आसपासी था आज ये एक लाख तीस हजार करोड रुपए से अधिक तक पहुच चुपा है पिछले नव वर्षों में ये जो अतिरित एक लाख करोड रुपए इस सेक्टर में आये हैं कि पैसा कहां पहुचा है और ये पैसा मैंने हध करगा सेक्टर से जुड़े करीब भाई बहनों के पास गया ये पैसा अधिवाच्छों के पास गया आज जब लीतियायों जो में पिछले पांच साल में साड़े तेरा करोब लोग भारत में गरीबी से भार निकले हैं वो भार निकालने के काम में इसने भी अपनी भूमिक आदा की है। के मंतर को वैशिक पहचान दिलाने का एक उसर भी था। इसी क्रम में 10 सितंबर की सुबह पूरी दुनिया राजगार से आने वाले अध्भुत रिश्यों की साक्षी बनी जब प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने G20 शिकर सम्मेलन में आए सभी विदेशी राष्ट्रा खादी अंगवस्तर से स्वागत किया। इतिहास गवा है कि खादी का एक एक धागा आजादी के अंदोलन की ताकत बना था। आजादी के सौ वर्ष पूर होने पर वर्ष 2047 तक विक्सित भारत के सपने को पूरा करने के लिए भी खादी प्रेणा सुरोत के रूप में नए विशे के साथ नमस्कार